Hello friend, welcome to your own channel Dailystock. तो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम NDR Auto Component के डिटेल्ड एनालिसिस के बारे में बात करेंगे और जानेंगे कि आपको NDR Auto Component के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम ये जानेंगे कि ये कंपनी क्या काम करती है। तो देखिए, इसके नाम ही पता चल रहा है ऑटो कंपोनेंट, यानी कि जो ऑटोज होते हैं उनके कंपोनेंट्स बनाने का ये कंपनी काम करती है। तो देखिए, अगर ये कौन कौन से पार्ट बनाने का काम करती है, तो देखिए सीट फ्रेम्स और जो ट्रिम्स होते हैं फोर व्हीलर्स और टू व्हीलर्स के, तो वो ये कंपनी बनाने का काम करती है। और उसके अलावा जो कार की जो सीट्स होती है उसके अंदर जो अलग अलग एसेसरीज होते हैं तो वो भी ये कंपनी बनाने का काम करती है। तो आपको लगेगा कि ये सीट फ्रेम क्या होता है। तो देखिए, जो कार पे आप जो सीट पे बैठते हो तो वहाँ पे जो ऊपर जो एक तरीके से जो गादी लगी होती है, यानी कि वो जो जाड़ा जाड़ा मटेरियल लगा होता है, तो उसे हम सीट फ्रेम बोलते हैं। और उसके अलावा ट्रिम्स भी उसका एक पार्ट ही होता है, तो वो चीज़ें हमें यहाँ पे, यानी कि जो कार सीट से रिलेटेड जो भी आइटम्स होती है वो ये कंपनी बनाने का काम करती है। तो देखिए, ये जो कंपनी है 2019 में ये कंपनी का डीमर्जर हुआ था। पहले ये कंपनी शारदा मोटर इंडस्ट्री के नाम से जानी जाती थी, तो वहाँ पे डीमर्जर हुआ था। तो एक अच्छे ग्रुप से ये कंपनी बिलोंग करती है, तो ये हमें यहाँ पे काफ़ी अच्छी बात यहाँ पे नजर आती है। अब अगर हम यहाँ पे कंपनी के कुछ डेटा पॉइंट की अगर हम बात करेंगे तो देखिए 269 करोड़ का मार्केट कैप हमें यहाँ पे कंपनी का नजर आता है। तो एक स्मॉल कैप कंपनी हमें यहाँ पे ये कंपनी नजर आती है। अगर हम बुक वैल्यू की बात करेंगे तो थ्री ट्वेंटी टू रुपीज़ की हमें यहाँ पे बुक वैल्यू नजर आती है, यानी कि अराउंड 1.5 टाइम्स के लगभग यहाँ पे प्राइस टू बुक वैल्यू पे ये कंपनी ट्रेड हो रही है। अगर हम पी रेशियो की बात करेंगे लगभग 16 का पी रेशियो है और इंडस्ट्री का पी रेशियो में 21 का नजर आता है। तो यहाँ पर भी वैल्यूएशन वाइज हमें यहाँ पे वैल्यूएशन काफी अच्छा नजर आता है। अगर हम डेट की बात करेंगे तो कंपनी के ऊपर सिर्फ 13 करोड़ का डेट है और डेट टू इक्विटी भी हमें यहाँ पे जीरो पॉइंट जीरो सेवन पे नजर आता है। तो देखा जाए तो वैल्यूएशन वाइज यहाँ पे ये कंपनी काफी अच्छी हमें यहाँ पे नजर आती है। लगभग आधा परसेंटेज के लगभग कंपनी का डिविडेंड यील्ड भी है, यानी कि लगभग 2 या 3 रुपए के लगभग ये कंपनी हमें डिविडेंड देती हुई नजर आती है। लेकिन अगर हम रिटर्न रेशियो की बात करेंगे तो ये नंबर लगभग टेन परसेंटेज और आरओई का नंबर लगभग आठ परसेंटेज के लगभग ही है। हाँ, लेकिन देखिए मेरे ख्याल से कंपनी छोटे लेवल पे काम कर रही है, तो वहाँ पे रेवेन्यू के नंबर्स अगर आप देखोगे अराउंड पचास साठ करोड़ के पर क्वार्टर के रेवेन्यू के नंबर्स और वहाँ पर ये नंबर है, तो मेरे ख्याल से ये नंबर अच्छे मुझे यहाँ पे नजर आते हैं। धीरे धीरे जब नेट प्रॉफिट के नंबर कंपनी के बढ़ेंगे तो ये नंबर भी हमें इंप्रूव होते हुए नजर आएंगे। अब यहाँ पर अगर हम कंपनी के फाइनेंशियल ट्रेंड की अगर हम बात करेंगे तो देखिए 110 करोड़ से यहाँ पे 124 करोड़ पे रेवेन्यू का नंबर कंपनी का आया था और उसके बाद अगर हम देखेंगे तो 244 करोड़ पे ये रेवेन्यू का नंबर आया है। तो पिछले साल अगर हम देखेंगे तो पिछले साल ये कंपनी के लिए काफी फिनोमिनल रहा है। अगर हम देखेंगे 6 करोड़ से 8 करोड़ के लगभग ये नेट प्रॉफिट का नंबर हुआ है और पिछले साल कंपनी ने 14 करोड़ का टोटल नेट प्रॉफिट अर्न किया है। तो ऑल ओवर देखा जाए तो 3 साल की जो ग्रोथ है, यानी कि जब से डीमर्जर हुआ है तब से काफी अच्छी ग्रोथ यहाँ पे ये कंपनी हमें दिखाती हुई नजर आ रही, आ रही है। ज्यादा डेट भी हमें इस कंपनी के ऊपर नजर नहीं आता है। तो ग्रोथ वाइज अगर देखा जाए तो काफी अच्छी ग्रोथ हमें यहाँ पे ये कंपनी दिखाती हुई नजर आ रही है।
अब देखिए यहाँ पर अगर हम पिछले कुछ क्वार्टरली नंबर्स की अगर हम बात करेंगे तो देखिए यहाँ पर इतनी यहाँ पे तीन क्वार्टर ये कंपनी के लिए बेकार रहे थे। जून वाले क्वार्टर की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे कोविड की फ़र्स्ट वेव हमने देखी थी तो उसकी वजह से इंपैक्ट पड़ा था। और उसके बाद अगर हम देखेंगे तो कंटिन्यूसली ये कंपनी हमें ग्रो होती हुई नज़र आई है। तो देखिए 28 करोड़ के बाद में 30 करोड़ का रेवेन्यू यहाँ पे कंपनी का हुआ था, फिर उसके बाद में 52 करोड़ का रेवेन्यू यहाँ पे कंपनी का हुआ था। लेकिन देखिए यहाँ पे रेवेन्यू के नंबर भले इतने बड़े थे, लेकिन नेट प्रॉफिट का नंबर यहाँ पे हमें कंपनी का कम होता हुआ नज़र आया था। बाकी जून वाले क्वार्टर की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे हमने कोविड की सेकंड वेव देखी थी तो उसके बावजूद भी यहाँ पे ज़्यादा फॉल देखने को नहीं मिला था। लेकिन ऑल अगर हम प्रॉफिटेबिलिटी की बात करेंगे तो चार करोड़ से यहाँ पे ऑलमोस्ट यहाँ पे दो करोड़ तीस लाख के लगभग ये नंबर हमें होता हुआ नज़र आया था। उसके बाद अगर हम देखेंगे तो दो क्वार्टर लगातार यहाँ पे कंपनी ने ग्रोथ दिखाई थी। मार्च वाले क्वार्टर में कंपनी ने हाईएस्ट हुआ सिंगल क्वार्टर का रेवेन्यू कंपनी ने जनरेट किया था और यहाँ पे लगभग हाईएस्ट सिंगल क्वार्टर का प्रॉफिट भी यहाँ पे कंपनी ने अर्न किया था, वो था छह करोड़ के लगभग। तो देखिए आने वाले टाइम पे अगर कंपनी छह करोड़ के लगभग का नेट प्रॉफिट अगर आने वाले टाइम पे अर्न करती रहती है अगर हर क्वार्टर में, तो इतना एक्सपेक्टेशन अगर मान के चलते लगभग चौबीस पच्चीस करोड़ का अगर नेट प्रॉफिट ये कंपनी अर्न करती है तो वहाँ पे अगर हम वैल्यूएशन वाइज अगर हम बात करेंगे तो लगभग ग्यारह बारह का पी रेशियो हमें कंपनी का नज़र आता है। और उसके बाद अगर हम ये जो अगला क्वार्टर यहाँ पे कंपनी के नंबर्स हमें कम होते हुए नज़र आए थे, लगभग ट्वेंटी परसेंटेज से रेवेन्यू के नंबर कंपनी के कम हुए थे और लगभग यहाँ पे अगर हम प्रॉफिटेबिलिटी की बात करेंगे तो लगभग दो करोड़ से ये नंबर हमें कम होता हुआ नज़र आया था और परसेंटेज वाइज अगर हम देखेंगे तो ये नंबर हमें अराउंड थर्टी परसेंटेज के लगभग ये नेट प्रॉफिट का नंबर कम होता हुआ नज़र आया था। तो देखिए अगर हम यहाँ पे ये जून वाला जो क्वार्टर है जहाँ पे कोविड की सेकंड वेव हमें देखने को मिली थी, इसके अलावा अगर हम ये बाकी के चार क्वार्टर्स की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे डेफिनेटली अगर आप देखोगे लगभग सत्रह से अट्ठारह करोड़ के नंबर हमें कंपनी के नजर आते हैं, जो कि देखा जाए डेफिनेटली काफी अच्छे हमें ये नंबर नजर आते हैं। एक स्मॉल कैप कंपनी के हिसाब से ये नंबर मेरे ख्याल से हमें यहाँ पे ये लुक्रेटिव हमें ये समझने चाहिए। अब अगर हम यहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न की अगर हम बात करेंगे तो देखिए सितंबर 2020 में प्रमोटर्स की होल्डिंग 73.20 परसेंटेज पे थी और अभी ये नंबर 73.95 परसेंटेज पे हमें नजर आता है, यानी कि 0.75 परसेंटेज के प्रमोटर्स की होल्डिंग हमें यहाँ पे बढ़ती हुई नजर आई है। और अगर हम यहाँ पे एफआईआई की होल्डिंग की अगर हम बात करेंगे तो जून 2021 तक उनका 0.14 परसेंट का उनका होल्डिंग था, जो कि उन्होंने सितंबर 2021 में सेल कर दिया था। लेकिन पिछले क्वार्टर में अगर हम देखेंगे तो उन्होंने पॉइंट एट फोर परसेंट का यहाँ पे अपना स्टेक लिया है। बाकी डीआई ने यहाँ पे थोड़ा सा पैसा डाला हुआ था, लेकिन सितंबर 2021 में उन्होंने एग्जिट कर दिया था। तो देखिए हार्डली इनका कुछ ज्यादा पैसा लगा हुआ है। अगर आप वन परसेंटेज भी अगर हम कंपनी के मार्केट कैप की निकालेंगे तो लगभग टू पॉइंट सेवन करोड़ के लगभग अभी करंटली आता है और उनका वन परसेंटेज से भी कम यहाँ पे इन्वेस्टमेंट है। तो मेरे ख्याल से एफआईआई और डीएच के ऊपर यहाँ पे आपका ज्यादा फोकस नहीं होना चाहिए। बाकी पब्लिक के पास यहाँ पे अच्छी खासी होल्डिंग है, पब्लिक के पास डेफिनेटली छोटी कंपनीज में उनके पास ही ज़्यादा होल्डिंग रहती है, तो इसमें मेरे ख्याल से मुझे यहाँ पे कोई इशूज यहाँ पे ये शेयर होल्डिंग पैटर्न में मुझे यहाँ पे नजर नहीं आते हैं।
अब अगर हम कैश फ्लोज की अगर हम बात करेंगे तो देखिए पिछले साल भले ही कंपनी ने नेट प्रॉफिट के नंबर्स कंपनी के काफ़ी अच्छे थे, लेकिन इतने अच्छे ऑपरेटिंग कैश फ्लोज कंपनी के नहीं थे, क्योंकि अगर आप देखोगे नेट प्रॉफिट का नंबर लगभग चौदह पंद्रह करोड़ के लगभग था, लेकिन एक करोड़ के लगभग ही कंपनी ने ऑपरेटिंग कैश फ्लो जनरेट किया था। लेकिन देखिए ऑटो प्लेयर्स में खास करके ऑलमोस्ट सब प्राइवेट प्लेयर्स ही है, तो प्राइवेट प्लेयर्स का पैसा मोस्टली आ जाता है। और अगर हम बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप देखोगे तो प्राइवेट प्लेयर्स का बिजनेस अभी काफ़ी अच्छा चल रहा है। जिस तरीके की डिमांड खास करके हमें इंडिया में देखने को मिल रही है वो काफ़ी फिनोमिनल है। और जिस तरीके से अभी फेस्टिव सीजन स्टार्ट हो गया तो मुझे लगता है कि जो अकाउंट रिसीवेबल है कंपनी के, वो यहाँ पे कंपनी को पैसा देते हुए हमें नजर आएंगे। और देखा जाए तो उसके अलावा कंपनी ने चार करोड़ का री इन्वेस्टमेंट भी किया। तो देखिए लगातार री इन्वेस्टमेंट वगैरह एक छोटी कंपनी के लिए पाँच से छः करोड़ का भी री इन्वेस्टमेंट मेरे ख्याल से काफ़ी ज़्यादा माना जाता है। और कंपनी ने यहाँ पे कुछ ज़्यादा आउटफ्लो में यहाँ पे देखने को नहीं मिल रहा है, तो ये हमें यहाँ पे अच्छी बात नजर आती है। तो यहाँ पे जीरो क्यों देखने को मिल रहा है, क्योंकि थोड़ा कुछ कंपनी ने डेट रेज किया होगा, थोड़ा कंपनी ने डिविडेंड पे हो गया, तो नेट यहाँ पे कुछ बचा नहीं होगा, तो इसीलिए हमें यहाँ पे ये नंबर जीरो नजर आता है। तो देखिए फोर हंड्रेड एंड फिफ्टी सिक्स रुपीज़ पे ये स्टॉक अभी ट्रेड हो रहा है। काफ़ी अच्छे रिटर्न पाँच साल में इस कंपनी ने दिए हैं। और अगर हम देखेंगे फोर नाइनटी नाइन का हाई हमें यहाँ पे नजर आता है, यानी कि अराउंड नाइन परसेंट अपने ऑल टाइम हाई से ये स्टॉक अभी नीचे ट्रेड हो रहा है। तो ऐसे में आपने यहाँ पे क्या करना चाहिए, तो देखिए डेफिनेटली ऑटो कंपोनेंट की अगर हम बात करेंगे डेफिनेटली रिक्वायरमेंट बढ़ने वाली है। और जिस तरीके से अभी जो सेफ्टी की बातें यहाँ पे चल रही है, खास करके जो हमारे जो रोड मिनिस्टर है, जो हाईवे मिनिस्टर है, यानी कि ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर सॉरी, हाँ, जो नितिन गडकरी जी है, उनका भी लगातार फोकस हो रहा है। अभी भी उन्होंने सीट बेल्ट को कंपलसरी कर दिया, यानी कि अगर आप जो कार नहीं चला रहा है और जो पीछे बैठे हुए हैं उन्हें भी सीट बेल्ट पहनना पड़ेगा। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो वहाँ पे सीट को भी अच्छे करने के लिए यहाँ पे अपॉर्चुनिटीज कंपनी की हमें नजर आती है। और ऐसा नहीं है कि ये ऑटो कंपोनेंट में सिर्फ ये इसके ऊपर ये कंपनी काम करने वाली है, आने वाले आने वाले टाइम पे धीरे धीरे कंपनी के रिजर्व बढ़ेंगे, कंपनी की कैपेसिटी बढ़ेगी, वहाँ पे डेफिनेटली अलग एरियाज में भी ये कंपनी हमें काम करती हुई नजर आएगी। तो मेरे ख्याल से अगर आप ऑटो सेक्टर पर अगर आप बुलिश हैं, अगर आपको लगता है कि आने वाले चार से पाँच साल में ऑटो सेक्टर काफी अच्छा परफॉर्म कर सकता है, तो मेरे ख्याल से आपने इस कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहिए, क्योंकि as a small cap company जहाँ पे वैल्यूएशन काफी ज्यादा अट्रैक्टिव है और जहाँ पे ग्रोइंग इंडस्ट्री में अगर आप इन्वेस्ट करोगे तो वहाँ पे डेफिनेटली अगर इंडस्ट्री पंद्रह सोलह परसेंटेज अगर ये ग्रो करती है तो वहाँ पे डेफिनेटली ये ये जो कंपनी है ट्वेंटी फाइव थर्टी परसेंटेज के सी के रिटर्न आपको दे सकती है। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से आपने यहाँ पे देखना चाहिए। अब बाकी अगर पर्टिकुलर मेरे व्यू की अगर मैं बात करूंगा तो मुझे मुझे ऐसा लगता है कि डेफिनेटली ये कंपनी अच्छे लेवल से ये कंपनी हमें ग्रो होती हुई नजर आएगी। तो अगर आपको इन्वेस्ट करना है तो मेरे ख्याल से आप यहाँ पे इन्वेस्ट कर सकते हैं। लेकिन देखिए small cap company risk profile high होना चाहिए, तो ये आपने इन्वेस्ट करना चाहिए। तो कि लिक्विडिटी पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप देखोगे तो कभी भी अगर मार्केट अगर ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव परसेंट अगर गिर जाता है तो वहाँ पे डेफिनेटली आपने यहाँ पे चालीस पचास परसेंटेज का करेक्शन आपको डेफिनेटली आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से आपने यहाँ पे देखना चाहिए। तो दोस्तों मैं होप करता हूँ कि NDR Auto Component के डिटेल्ड एनालिसिस के बारे में आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है आप कमेंट कीजिए, मैं जरूर आपके कमेंट पर रिप्लाई करूंगा। ओके दोस्तों, thank you, have a nice day.